दा इंस्ट्रूमेंट यूज़ टू मिजर हुमेडिटी इसा इंस्ट्रूमेंट त्यानि कि एक परकार का उपकरन सागन यंद्र अवजार यहां पर आपको हुमेडिटी समझना जरूरी है इंस्ट्रूमेंट समझ गए एक परकार के डिवाइस है डिवाइस डिवाइस हुमे में कितना water present है हवा में कितना water rapper present है यानि कि present in water in the Air यान के यह में कितना water यान कि that means water का molecules यान कि water vapor में कितना पानी by your water water inputs जर्बंबस बहुता जर्बास्प इंद कि अपढनी का वेपर थो एए में कितना water कि वार्टर मतल़ पर्जेंट है वहीं वार्टर यानि कि यह ज़ी रिक है इसे करें पानि गहने लगे लिए लोगने लिए वही रिक है इन्हें पूरे साथ वह बनाद हो वह बलां तो अनिके ज्यादा अगर एयर में ज्यादा वाटर पर्जेंट है तो हुमिडिटी ज्यादा है कम है तो हुमिडिटी मतलब कम है एयर में वाटर ज्यादा रेगा तो हुमिडिटी ज्यादा हो गिया एर में water का presence कम होगा तो humidity कम होगा तो इसका एक device होता है जिसे पता चलता है कि एर में कितना water present है कितना नहीं उस device का नाम है है hygrometer नाम है hygrometer हाइग्रोममीटर हाइग्रो मीतर हाइग्रो वर्स है ग्रीक्रोट्स हड्रोड़ के लिए अबहुद यह यह उऽाया है तो ने की वहता है है अले इसका मतलब वार्ट कर इलेज क्रीक वर्टस हाइग्रोड़ ब्लोय रमदसी तर अब्लोड़ टेवहां यानिकि क्या होता है इसका मतलब water water that means water moist moist नमी उतार है नमी यह वेट भी बहुत सकतो वेट मतलब इंतजार करना यह होता है वेट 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 इंतजार करना ठीक है और यह होता है वेट मतलब इंटाल करना एक और होता है उसका मतलब वेट यह होता है तो हुआ यह होता है ऑजार देट इतना वाटर वेपर परजेंट है किलियार यह है ग्रीक के हाइग्रोस से इसका मतलब हैड्रो हैड्रो हैड्रा कहीं भी आपको नदर आए तो समझ जाएगा पानी से रिलेक्टेड है चलिए एक बार देख लिजिए अच्छा से